Hello traders, good morning, welcome back to a new video. सुप्रभात, जय श्री राम, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। उम्मीद है आपकी दिवाली बहुत अच्छी गुजरी होगी। काफ़ी बढ़िया फेस्टिवल वीक था ये जो अब ख़त्म हो गया। ख़त्म एक तरीके से नहीं हुआ है, अभी छठ पूजा बचा हुआ है, तो छठ पूजा के बाद एक तरीके से मान लो आप ऑफिशियली समापन माना जाएगा जो ये हमारा पूरा फेस्टिवल सीजन चल रहा था। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। I hope बहुत बढ़िया बीता होगा और आगे आने वाला साल भी आपका बहुत बढ़िया रहे। Let's begin the video. सबसे पहले और सबसे ज़रूरी चीज़ की थोड़ी सी हो गई है दिक्कत, because हम थे फ्राइडे को बंद और फ्राइडे के दिन हम खुले थे मुहूर्त trading के लिए केवल, और मुहूर्त trading पे हम खुल गए थे गैप अप। जनरली जो होता ही है मुहूर्त trading के टाइम पे, क्योंकि लोग उस दिन स्टॉक बाय करना प्रेफर करते हैं लॉन्ग टर्म के लिए, बहुत कम ही लोग होते हैं जो स्टॉक सेल वगैरह करते हैं। तो इसीलिए अभी हम अमेरिकन मार्केट को नहीं देख सकते, ना ही ज़्यादा गिफ्ट निफ्टी को देख सकते हैं। कायदे से जो पूरा कैलकुलेशन मैंने किया था उस हिसाब से मार्केट को हल्का फुल्का गैप डाउन खुलना चाहिए, बट गिफ्ट निफ्टी अभी सजेस्ट कर रहा है कि हम हल्का फुल्का ऊपर भी खुल सकते हैं, तो उस हिसाब से आज की ओपनिंग प्रेडिक्ट नहीं कर पाएंगे। आप ये मान के चलो कि शायद बड़ी कोई ओपनिंग ना मिले, मार्केट एकदम फ्लैट खुले, इसके चांसेस हैं, बड़ी ओपनिंग के चांसेस नहीं है। बाकी गैप अप खुलेगा या गैप डाउन खुलेगा वो हमें पता चलेगा नौ बज के आठ मिनट में, उससे पहले नहीं मालूम चलेगा। इन्हीं शब्दों के साथ थोड़ा सा इस वीक पे फोकस डालते हैं। ये जो हमारा वीक है ये बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। अगर आप इकोनॉमिक कैलेंडर देखोगे तो मैं आपको इस वीक का पूरा बताता हूँ। अगर आप इस वीक का देख रहे हो तो ऐसे आपको लग रहा होगा कि कुछ प्रेसिडेंशियल इलेक्शन सबसे पहले, चलो मैं एक एक करके आपको बताता हूँ, ठीक है। पाँच नवंबर को राष्ट्रपति का चुनाव है अमेरिका में, और अमेरिका में चुनाव की गिनती बाद में होती है। इलेक्शन के जो रिजल्ट्स होते हैं ऑफिशियली वो बाद में आते हैं, लेकिन उनके पास सिस्टम है, उनकी मीडिया के पास सिस्टम है कि वो उसी दिन रिजल्ट डिक्लेयर कर देते हैं कि ये जीत रहे हैं, ये प्राइम मिनिस्टर सॉरी प्रेसिडेंट बन रहे हैं, और वो लगभग हंड्रेड परसेंट सही भी होता है। तो यानी पाँच नवंबर मंगलवार को हमें ये मालूम चल जाएगा कि अमेरिका का अगला राष्ट्रपति कौन बनता है। इस पे मार्केट का रिएक्शन क्या होगा, क्या आप उस पे एक वीडियो चाहते हैं? अगर आप चाहते हैं तो कमेंट में यस बता दीजिएगा। मैं कोशिश करूंगा कि आज कंप्लीट प्रेसिडेंशियल इलेक्शन पे आपको एक वीडियो बनाकर बताऊं कि इस पर मार्केट का क्या एक्शन रह सकता है, किसके जीतने पर क्या हो सकता है। सबसे ज़रूरी चीज़ ये है इस पूरे वीक की। उसके बाद अगर आप देखोगे तो सर्विसेज पीएमआई डेटा और छोटी मोटी चीज़ें तो आती रहेंगी, बट ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब उसके बाद जो दूसरी सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है वो मुझे नहीं पता यहाँ पे दिख रहा है या नहीं दिख रहा है, लेकिन छः नवंबर को यानी राष्ट्रपति चुनाव का जो रिजल्ट आएगा उसके एक दिन बाद एमएससीआई रीबैलेंसिंग की मीटिंग है। एमएससीआई रीबैलेंसिंग इंडिया के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो गया है, क्योंकि देखो एफआईआईज ऑलरेडी पिछले महीने एक लाख करोड़ का माल सेल कर चुके हैं। प्लीज़ मेरी बात समझने की कोशिश करिए, मैं आपको क्या बता रहा हूँ। और ये जो सेलिंग हुई है ना, इसमें एमएससीआई का कोई हाथ नहीं। अच्छा देखो एमएससीआई हो गया, एफ टी एस ई हो गया, ये सारी चीज़ें पता है क्या होती है, ये सारी चीज़ें ग्लोबल इंडेक्सिंग होती है। मतलब मान लो कि कोई एक कंपनी है जो पूरे दुनिया में पैसा लगाती है, हर देश में वो पैसा लगा सकती है, तो वो कैसे सिलेक्ट करेगी कि मुझे इंडिया में कितना पैसा लगाना है, चाइना में कितना लगाना है, जापान में कितना लगाना है। तो इसी चीज़ को आसान करने के लिए कुछ एजेंसीज हैं, कुछ कंपनीज हैं जिन्होंने ग्लोबल इंडेक्स बनाया हुआ है। तो वो अपने हिसाब से इस ग्लोबल इंडेक्स की रीबैलेंसिंग करते हैं कि चलो इस देश में अब इतना पैसा जाना चाहिए हमारे हिसाब से, और उसी को फॉलो करते हुए जो एफ आई आईज हैं वो अपना पैसा इन देशों में लगाते हैं। तो छः तारीख को उसका आने वाला है कि इंडिया में कितना पैसा लगेगा। अब मैं ये क्यों बोल रहा हूँ इंपॉर्टेंट है, because जो चाइना है उसमें यहाँ पर एक बहुत अच्छी खासी ग्रोथ देखी गई थी, लगभग चौदह पंद्रह परसेंट के आसपास, और जो इंडिया है उसमें गिरावट देखी गई थी, पिछले महीने की मैं बात कर रहा हूँ। तो कुल मिला जुला के मान के चलो कि बहुत इंपॉर्टेंट छह तारीख को ये एम एस सी आई रीबैलेंसिंग का भी डेटा रहने वाला है, जो डिसाइड करेगा कि हम और गिरेंगे या नहीं गिरेंगे, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। तो उस चीज़ को वहाँ पे देखा जाएगा। बाकी छोटे मोटे डेटा तो आते ही रहेंगे यहाँ पे। फेड इंटरेस्ट का डिसीजन है फ्राइडे आठ तारीख को, तो ये ले लो आप। ये वीक ना भयंकर <laughs> इंपॉर्टेंट है। अगर इस वीक के बाद हम ऊपर बच गए ना तो आप मान के चलो कि हम ऊपर ही रहेंगे, बट अगर इस वीक के बाद हम नीचे गिर गए तो चीज़ें जो है वो दिक्कत वाली हो जाएंगी। और आप चैनल सब्सक्राइब कर दिए, हर दिन मैं आपको अपडेट देता रहूँगा जो भी चीज़ें इंपॉर्टेंट रहेंगी। अब रिजल्ट कैलेंडर की बात करते हैं तो आज I R F C का रिजल्ट है, ए बी बी का, tube investments India limited, I R C T C का है, मतलब रेलवे वाले स्टॉक्स का आज रिजल्ट है, इनमें ध्यान रखिएगा। बाटा इंडिया, रेमंड, इनके भी रिजल्ट जो है वो आज आने वाले हैं। अगर आप न्यूज़ की बात करते हैं तो फटाफट न्यूज़ देख लेते हैं। क्वार्टरली अर्निंग जेन टेक्नोलॉजीज का प्रॉफिट 300% के आसपास बढ़ गया, अच्छी बात है। ये बोनाडा इंजीनियरिंग का प्रॉफिट 142% बढ़ गया है। हीरो मोटोकॉर्प का जो टोटल सेल्स है वो 18.1% इंक्रीज हुआ है। डोमेस्टिक सेल्स 17.4% बढ़ा है। एक्सपोर्ट, एक्सपोर्ट ग्रोथ 43% हुआ है। अब क्या ये बढ़िया है? ऑटो सेक्टर में किसी का रिजल्ट अच्छा नहीं आया था, बजाज ऑटो की कहानी तो आपको याद ही है। तो क्या ये अच्छा रिजल्ट आया? That is a big question mark. कागज में मुझे अभी अच्छा लग रहा है फिलहाल, मैंने इन डेप्थ एनालिसिस रिजल्ट्स की नहीं की है, ना ही मैं करता हूँ, फिलहाल नहीं करता हूँ। अगर भविष्य में स्टॉक्स ट्रेड करूँ तो शायद करने लगूँ 20 नवंबर के बाद, क्या पता मजबूरी हो स्टॉक्स भी ट्रेड करने पड़ जाए, तब की बात तब देखी जाएगी। अगर आप इसमें ट्रेड करना चाह रहे हो तो इसका आसानी से आप जाके सर्च कर लीजिएगा गूगल में और आराम से रिसर्च कर लीजिएगा कि कैसे आए हैं रिजल्ट्स। फिलहाल कागज में देखने में तो बढ़िया लग रहे हैं। बाकी आप ये देख लो, कुछ खास इंपॉर्टेंट न्यूज़ नहीं है। जोमेटो का क्या है, चलो कोई काम का नहीं है, छोटे मोटे इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, बस बंद करते हैं। स्टॉक्स के बारे में अब ज़्यादा बात नहीं करते हैं। ग्लोबल मार्केट की आप बात करोगे तो जैसा मैंने आपको बताया था, गिफ्ट निफ्टी फ्लैट है, एशियन इक्विटीज़ में हल्का फुल्का गेन है, यूएस इक्विटीज आपको थोड़े ऊपर नजर आएंगे, बॉन्ड यील्ड्स बढ़ा है, डॉलर इंडेक्स गिरा है। कुल मिला जुला के ना ये अमेरिका का चार्ट है देखो, और आप अमेरिका का चार्ट भी देख रहे हो कितना इंपॉर्टेंट जगह पे अमेरिका भी आके खड़ा हुआ है।
ये एक ट्रेंड लाइन थे जिसका ब्रेकडाउन ऑलमोस्ट हो गया है, तो अगर ये सक्सेसफुल हो जाता है तो चीज़ें दिक्कत वाली हो जाएंगी और इस पर फैसला कल ही लिया जाएगा कौन चुनाव जीतता है उसके बाद। अब फटाफट चलो, ये तो मैं इसराइल वाला कोई न्यूज़ था वो पढ़ रहा था, लीव इट एवरीथिंग। बात करते हैं फटाफट कि किस हिसाब से आज हम ट्रेड कर सकते हैं। आज है मंडे और मिड कैप की एक्सपायरी, तो उसके बारे में भी हम चर्चा करेंगे। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ एफ I D I data क्या है। तो कैश मार्केट में 212 करोड़ बेचा गया और 377 करोड़ बेचा गया 1 नवंबर को। आप सोच रहे हो 1 नवंबर कौन सा दिन होता है? 1 नवंबर होता है शुभ मुहूर्त trading का दिन, और उस दोनों दिन एफ I S ने भी बेच दिया माल, डी I S ने भी बेच दिया। तो इस दिन को छोड़ देते, बट क्यों बेचा इन्होंने मुझे नहीं पता। 31 अक्टूबर जो इंपॉर्टेंट दिन था उस दिन 5000 करोड़ का माल बेचा गया और 3000 करोड़ का खरीदा गया। तो इनकी जो सेलिंग है वो फिलहाल तो नहीं रुक रही, इन्होंने पूरा महीना बेचा है। अब महीना बदलेगा तो क्या पता इनकी सेलिंग भी बदल जाए, देखने वाली बात रहेगी वो, बट फिलहाल इन्होंने दबा के सेलिंग करी है। और ये सेलिंग जो है वो कहीं ना कहीं बता रही है कि इंडिया का वेटेज घटने वाला है और चाइना का वेटेज बढ़ने वाला है। तो जो चाइना वाली बात थी वही प्ले आउट हो रही है यहाँ पर भी। बाकी अगर आप फ्यूचर ऑप्शंस में देखोगे तो इनका डेटा हल्का बेयरिश ही बना हुआ है, एफ I S का डेटा हल्का यहाँ पे बेयरिश है। बाकी कुछ क्लैरिटी यहाँ पे नहीं है, रिटेलर्स ने ये फालतू की बुलिश पोजीशन बना रखी है तो इस पर फोकस नहीं करेंगे। एफ I S का जो पोजीशन है वो हल्की बेयरिश ही बनी हुई है। ये एफ I D I data था। अब मैं आपको 2 मिनट बस चार्ट समझा देता हूँ, उसके बाद फिर सीधे चलेंगे और बात करेंगे हम कि हमें कैसे एग्जैक्टली यहाँ पे ट्रेड करना है। अगर आप निफ्टी बैंक का, आपको I hope chart दिख रहा होगा, अगर आप निफ्टी बैंक का चार्ट देखते हो ना तो निफ्टी बैंक एक काफ़ी इंटरेस्टिंग पोजीशन में फंस गया है। मतलब निफ्टी बैंक ऊपर के ये लेवल्स नहीं ब्रेक कर पा रहा है और नीचे का ये सपोर्ट ब्रेक नहीं कर पा रहा है। तो कहीं ना कहीं जो निफ्टी बैंक है वो एक साइडवेज, और ये रेंज बहुत बड़ी है, 50,250 से 52,500, मतलब 2000 प्लस पॉइंट्स की ये रेंज बनी हुई है। और इसमें काफ़ी गंदे तरीके से मार्केट वोलेटाइल रह रहा है, ऐसे भी नहीं कि ये क्लियर प्राइस एक्शन दिख रहा है। तो कहीं ना कहीं इसका जो प्राइस एक्शन है अभी वो वोलेटाइल टू साइडवेज है। जो पिछले महीने के लोज थे ना, सितंबर के लो, वो भी अक्टूबर में टूटे नहीं। तो इसमें 2 महीने का लो जो है वो कंप्लीटली होल्ड कर रहा है। दो क्या आप 3 महीना मान लो, 3 महीने का लो अभी भी होल्ड कर रहा है। और कहीं ना कहीं आप देखो हर बार नीचे आता है तो एक हायर लो बना ही देता है, हल्का छोटा सा ही एक हायर लो बन जाता है। तो अभी निफ्टी बैंक स्ट्रांग है कंपैरेटिवली, क्योंकि इनके रिजल्ट्स भी अच्छे आए हैं। और यहाँ पर जो अब ज़्यादा मार्केट बढ़े थे, मतलब जो वैल्यूएशंस का गेम बिगड़ा था वो बैंक्स में ज़्यादा बिगड़ा भी नहीं था, तो बैंक्स के वैल्यूएशंस ठीक ही थे पहले भी, समझ रहे हो ना आप। तो इसीलिए निफ्टी बैंक में ज़्यादा गिरावट नहीं है। समस्या जो है वो हमें निफ्टी 50 में देखने को मिल रही है। अगर आप निफ्टी 50 का चार्ट देखते हो तो यहाँ पे आप देखो तो कंटिन्यूअसली ऐसा लग रहा है कि बायर्स को मौका ही नहीं दिया जा रहा है। यहाँ पे हल्की फुल्की कोशिश हो रही थी, वो इमीडिएटली फेल हुई और फिर उसके बाद यहाँ पे कंसोलिडेट कर रहे हैं, ना कि रिट्रेस कर रहे हैं। तो रिट्रेसमेंट तो मिल ही नहीं रहा हमें देखने को, हमें कंसोलिडेशन ही देखने को मिल रहा है। अगर ये लेवल भी ब्रेकडाउन हो जाता है तो जो मामला है वो और ज़्यादा गड़बड़ हो जाएगा यहाँ पे फॉर निफ्टी निफ्टी के लिए, और निफ्टी की वैल्यूएशन ज़्यादा बिगड़ गई थी as compare to Nifty bank. तो वही हमें देखने को मिल रहा है, करेक्शन इसमें ज़्यादा सीवियर है और ज़्यादा फास्ट भी हमें देखने को मिल रहा है। ये हमारे पास डेली चार्ट था, वीकली चार्ट वापस से रेड कैंडल ही बनी है वीकली चार्ट में भी, तो वहाँ जाके कोई बात करने का मतलब नहीं है। चलिए मिड कैप के चार्ट में चलते हैं और समझते हैं आखिर हमें मिड कैप को ट्रेड कैसे करना है। तो देखिए मिड कैप का चार्ट है, मिड कैप के डेली चार्ट की भी हालत खराब सी लग रही है। यहाँ पे कोशिश हो रही थी कि हम होल्ड कर ले इस जगह पे जब वापस से करेक्शन आए, बट फिर सीवियर फॉल आया और अब हम बहुत इंपॉर्टेंट एरिया पे आके खड़े हैं। ये जो ट्वेल्व थाउजेंड का लेवल है ना, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसका ब्रेकडाउन बड़ी दिक्कत क्रिएट कर सकता है मिड कैप और स्मॉल कैप दोनों में, क्योंकि फिर हमारे पास लेवल्स जो खुल के आ जाएंगे वो दस हज़ार, दस हज़ार पाँच सौ के लेवल्स ओपन हो जाएंगे। तो ध्यान रखना पड़ेगा ये लेवल्स ब्रेक होते हैं या नहीं होते। मतलब आप एक तरीके से मान के चलो अभी जो सेलिंग हो रही है ओवरऑल मतलब पूरे मार्केट में हो रही है, फाइनेंशियल सेक्टर में बस हल्की फुल्की बाइंग हो रही है। और भी दो तीन सेक्टर्स हैं जो मैंने फिगर आउट करा था, कल बैठ के मैं एनालिसिस कर रहा था तब, तो अगर कोई वीडियो बनानी हुई तो मैं बता दूंगा उसमें, अभी उसके बारे में चर्चा नहीं करते। अभी बात करते हैं कि आखिर हमें आज ट्रेड कैसे करना है। तो देखो जब भी ऐसा कोई आउटस्टैंडिंग सेशन या फिर मतलब मान लो कोई ऐसा स्पेशल सेशन होता है जिसकी अहमियत जो होती है ना प्राइस एक्शन में बहुत कम हो जाती है, तो मार्केट कोशिश करेगा कि इस दिन को वो इग्नोर करे। तो मार्केट मान लो यहाँ कहीं ओपन होता है तो मुझे लग रहा है गैप फिलिंग के लेवल्स हो गए या कल का हाई हो गया ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा रादर देन these levels. ये कंफ्यूज भी कर देते हैं काफ़ी ज़्यादा। तो आज ओपनिंग के बाद आप लोगों से निवेदन है कि एक घंटा थोड़ा संभल के काम करें। संभल के मतलब आप ना ही ट्रेड करें तो भी चलेगा, because ऐसे सेशन से कंफ्यूजन बढ़ जाता है और ऐसे सेशंस के कारण ना प्रीमियम भी अजीब बिहेव करते हैं, क्योंकि एक घंटे के लिए मार्केट खुल गया तो उसने प्रीमियम की साइकिल बिगाड़ दी। छः घंटे मार्केट खुलते, छः घंटे के लिए केवल एक घंटा खुला, तो डीके थोड़ा क्विक होगा और अनएक्सपेक्टेड बिहेवियर रहेगा प्रीमियम पे। तो एक घंटे तक आप चाहो तो मार्केट सेटल हो जाने देना, चाहो तो अगर आपको चीज़ें समझ में आ रही है तो आप आराम से ट्रेड कर सकते हो। अब मैं ज़्यादा कुछ इसके बारे में बोलूंगा नहीं because market की ओपनिंग मुझे क्लियर नहीं है अभी, तो मैं आपको लेवल्स बता देता हूँ बस, उसके हिसाब से आप चीज़ें प्लान कर लीजिएगा। यहाँ पे हमारे पास अभी देखोगे तो जो हाई है वो सबसे इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है, जो ट्वेल्व थाउजेंड फाइव हंड्रेड का लेवल है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है। अब मान लो मार्केट तगड़ा गैप अप खुल जाता है तो रेजिस्टेंस ब्रेकआउट होने के बाद प्रॉपर बाइंग का मोमेंटम मिलेगा, उससे पहले प्रॉपर बाइंग नहीं मिलेगी। मे बी मार्केट आके इस गैप को फिल करे और फिर नीचे आके ये जो फ्राइडे थर्सडे का जो पेंडिंग गैप है उसको भी मार्केट यहाँ पे फिल करता हुआ आपको दिख सकता है। अगर आप देखोगे बारह हज़ार चार सौ के लेवल्स, यानी इस क्लोजिंग पे भी आपको रेजिस्टेंस मिलेगा। तो अगर मार्केट गैप डाउन खुलता है ना तो ये दो लेवल आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। और ये ट्रेंड लाइन, अगर ट्रेंड लाइन ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, नीचे इस लेवल से मार्केट सपोर्ट ले सकता है। ये गैप फिलिंग का लेवल है ट्वेल्व थाउजेंड थ्री हंड्रेड का। अगर ब्रेकडाउन होता है तो आपको फॉल देखने को मिल सकता है twelve thousand three hundred, twelve thousand two forty levels तक का।
अगर यहाँ से सपोर्ट ले लेता है तो मार्केट फिर ऊपर जाएगा और फिर एक रेंज ही बन जाएगी, जिस तरफ भी इस रेंज को ब्रेक करेगा उधर आपको एक मोमेंटम देखने को मिल सकता है। ये सिंपल सा प्लान है। बाकी मार्केट खुलने के बाद मैं आपको अपडेट कर दूंगा जब मुझे प्रॉपर आइडिया लग जाएगा कि मार्केट का मोमेंटम किधर बिल्डअप हो रहा है। अगर आप देखोगे सपोर्ट अवेलेबल है 340 पे हल्का फुल्का सपोर्ट है, प्रॉपर जो सपोर्ट है आपके पास वो 300 के लेवल्स पे ही अवेलेबल है। तो ये हमारा मिड कैप का प्लान है। आप चैनल सब्सक्राइब करके नीचे कमेंट सेक्शन में टेलीग्राम ग्रुप दिया हुआ है उसको ज्वाइन कर लीजिए, फ्री है कंप्लीटली, कोई पेड कॉल टिप्स वगैरह नहीं देता मैं, रैंडम मैसेजेस नहीं करता हूँ, जो चीज़ें समझ में आती है वो बता देता हूँ बस। तो ज्वाइन कर लीजिएगा अगर आप चाहते हो तो वहाँ पर मैं अपडेट कर दूंगा, ठीक है। ये हमारा मिड कैप निफ्टी का प्लान है। फटाफट अब निफ्टी फिफ्टी का भी प्लान देख लेते हैं। देखो सेम चीज़ है, ये दिन काफ़ी कंफ्यूजन क्रिएट करने वाला है। अच्छी बात यह है कि हाई नहीं ब्रेक हुआ था तो इस हाई को रेजिस्टेंस मान के हम चल सकते हैं और इसको हम सपोर्ट मान के चल सकते हैं। और इसके बीच में अगर मार्केट कहीं खुलता है तो वो वोलेटिलिटी एक्सपेक्टेड रहेगी in both the direction. Market time pass करता हुआ आपको नजर आएगा, दोनों तरफ की मोमेंटम दिखा सकता है। बट अगर फ्लो में आके मार्केट लोज वगैरह ब्रेक करने लगा तो समस्या क्रिएट हो जाएगी, बिकॉज वापस से अगर ये लो टूट जाता है चौबीस हज़ार का तो बहुत बड़ी दिक्कत है। और चौबीस हज़ार से पहले भी चौबीस हज़ार एक सौ पचास का भी लो है, तो सपोर्ट अवेलेबल है बट सपोर्ट्स ब्रेक डाउन होने लगते हैं तो दिक्कत जो है वो हमारी आपको बढ़ती हुई नजर आएगी। तो this is the plan. Same goes with bank Nifty, उसके बारे में एक्स्ट्रा कुछ कहूँगा नहीं मैं। वो वाला दिन थोड़ा सा अजीब दिन था जो कुछ थोड़ा देर मार्केट खुला था, तो मार्केट को सेटल होने देंगे, फिर चीज़ें हम प्लान करेंगे कैसे हमें करना है। This is the analysis for today's market. अगर आप कहोगे तो शाम को मैं आपको प्रेसिडेंशियल इलेक्शन पर वीडियो बना के डाल दूंगा और चीज़ें जो हैं उस चैनल पे रिज्यूम हो जाएंगी, लाइव स्ट्रीम वगैरह कुछ दिन कुछ वीक्स में, अभी अभी नहीं प्रॉमिस कर रहा हूँ मैं। आराम से ट्रेड करेगा, बहुत अच्छे से ट्रेड करिएगा। ये महीना प्रॉफिटेबल करना है ये सोचिएगा, पिछले महीने की गलतियां नहीं दोहरानी है और कोशिश करना है कि अपनी स्ट्रैटेजी सेटअप्स पे काम करूँ, कुछ डिफाइंड चीज़ों पे काम करूँ, रैंडम काम ना करूँ, रैंडम इमोशंस के साथ काम ना करूँ और रैंडम रिस्क मैनेजमेंट के साथ काम ना करूँ। Thank you for watching the video, मिलते हैं अगले वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद।